दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Quick Share Kaise Use karte hain, quick share Se File Transfer kaise karte hain. Quick share दोस्तों हमारे मोबाइल की एक सेटिंग होती है जिसकी मदद से हम किसी भी वीडियो, फोटो या किसी भी फाइल को एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये कैसे होगा वो मैं आपको बता देता हूं। जिस फ़ोन से आप फाइल ट्रांसफ़र करना चाहते हैं आपको नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है और पहले आपको ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है। उसके बाद आपको यहीं पर Quick Share का ऑप्शन मिल जाएगा। ये भी ब्लूटूथ को ऑन करने के बाद ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। आपको इस तरह से स्लाइड करना है तो आपको Quick Share का ऑप्शन दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, Quick Share पर एक बार टैप करना है। टैप करने के बाद Quick Share की सेटिंग ओपन हो जाएगी। अब यहां पर दोस्तों आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको इसे एवरीवन पर सेट करना है और डन पर क्लिक कर देना है। अब जिस फोन में आप फाइल ट्रांसफर करने वाले हैं उस फोन के अंदर भी आपको क्या करना है, ब्लूटूथ को ऑन करना है और यहां पर आपको Quick Share को ऑन कर लेना है। Quick Share को ऑन करने के बाद यहां पर दोस्तों आपको इसे भी एवरीवन पर सेट कर देना है। एवरीवन पर मैंने सेट कर दिया और सेव कर देना है। ठीक है, यहाँ पर डन कर देना है। नीचे डन पर क्लिक करना है। दोनों ही फोन में हमें ब्लूटूथ को ऑन करके Quick Share को ऑन करना है और एवरीवन पर सेट कर देना है। इसके बाद जो भी फाइल आप ट्रांसफर करना चाहते हैं तो आपको फाइल मैनेजर या गैलरी को ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने गैलरी को ओपन कर लिया, वीडियो वाले सेक्शन में आ गया। एक मूवी है मेरे पास, तकरीबन यहाँ पर ये वन जीबी से ज़्यादा की है। तो जो भी फाइल आप ट्रांसफर करना चाहते हैं उस पर लॉन्ग प्ले प्रेस करके आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरह से। दो तीन फाइल भी आप कर सकते हैं। मैं एक फाइल यहां पर सिलेक्ट करता हूं। इसके बाद नीचे यहां पर शेयर बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे तो आपको ऊपर में ही यहां पर Quick Share का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो आपको इस तरह से स्लाइड करना है। तो आप देखेंगे यहां पर Quick Share का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर आप इस तरह से स्लाइड करेंगे तो आपको यहां पर कहीं पर भी Quick Share वाला ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहां पर आपको क्या करना है, Quick Share पर क्लिक कर देना है। Quick Share पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर परमिशन को अलाउ कर देना है। इसके बाद जो दूसरा फोन है उसका जो नेम है वो यहां पर आपको दिख जाएगा। इस पर आपको एक बार टैप कर देना है। टैप करने के बाद दोस्तों यहां पर एक पॉपअप आएगा और फाइल जो है ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगी। यहां पर एक पॉपअप आ गया। अब यहां पर क्या करना है, एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। यहां पर जैसे ही मैंने एक्सेप्ट किया तो यहां पर आप देखेंगे फाइल ट्रांसफर होना शुरू हो गई है। यहां पर आप देख लीजिए। इस तरह से दोस्तों यहां पर आप Quick Share ka use कर सकते हैं और किसी भी फाइल को ट्रांसफर कर सकते हैं और ये काफी स्पीड में होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं वन जीबी से ज्यादा की फाइल है और कितने स्पीड में ये ट्रांसफर हो रही है। इस तरह से दोस्तों आप Quick Share को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं फाइल हमारी ट्रांसफर हो गई है। व्यू डाउनलोड पर क्लिक करके आप फाइल को प्ले करके यहां पर देख सकते हैं। आपको Quick Share वाले फोल्डर के अंदर आपकी फाइल मिल जाएगी। इस तरह से दोस्तों आप Quick Share ka use करके किसी भी फाइल को एक फोन से दूसरे फोन में ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अपने फोन में किसी भी फोटो या वीडियो को छुपाना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं, तो फिर आप ये वाला वीडियो जरूर देखना। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना।